बिस्मिल्लाहिर रह्मार रहीम असलाम लेकुम ट्वाइट यह स्टुडेंट्स मैं आपका ट्यूटर रजा लतीव प्राम गोर्मेंट पॉस्ट ग्रेजुट काले सुमूंदरी को स्टाइटल वेक्टर एंड टेंसर अनलेसिस कोर्स कोड म्टी फाइज फाइज सेवन सेट एंड फूफ की फाम में तो इंपोर्टन टॉपिक था और आज हम गाज डिवेजन्स थीरुम की अप्लिकेशन को इंशालला कंप्लीट वाइड वाइड अप करेंगे और आज जो हमारा टॉपिक है एप्लिकेशन ऑफ गास डिवेजन्स थीरुम से क्नेक्टेड होगा इंशालला और इससे रिलेटर जो हमारी अप्लिकेशन है वो आपके लेक्शर जो आज कंटीनु है इसमें हम इंशालला कर रहे हैं और इसको कंप्लीट वाइंड अप करेंगे और इससे रेलिमेंट जो एप्लिकेशन आपको होम वरक कर लिए दी जाएगी वो आप सभी इसको फोलो करते हुए आपको इसन नंबर 17 भी परफॉर्म कर लेंगे जो आपका होम वरक होगा ठीक है तो चलते हैं आडिया स्टेन करते हैं आडिया उसिंग दी डिवर्जंस थीवर्म सर्फस इंटीग्रल इसमें एस है एवेक्टर डॉट न हैट इंटू दी एस वेर ए एक्टर इक्वल है 2xy i hat plus yz square into j hat plus xz into k hat and s is the surface of the region bounded by यह के हमें limits दी गई है x is equal to 0 y is equal to 0 y is equal to 3 z is equal to 0 and also x plus 2z is equal to 6 यह हमें एक सर्फस दे दिया गया है तो यह हमारे पास इसमें गाज्रोइजन्स थीवर्म की हमने application को perform करवाने के लिए थीवर्म को conduct करेंगे और यह हमने evaluate करना है ठीक है surface integral जो double integral की form में है और इसके लिए सब्सक्राइब करेंगे और जो आपको इनके लावा दरते हैं चाहीं होंगी वह आप यहां से कंड़क्ट कर लेंगे ठीक हो गया तो चलती है ज्योस्ट्रेंट्स सुलिशन की दर चलते हैं तो इसके लिए हमें गिवन क्या है गिवन डैट एवेक्टर इक्वल है 2xy i hat plus y z square into j hat plus xz into k hat ठीक है ओनवर्ड हम जब यह राइट कर लेते हैं कि यह वेक्टर इसमरी यह है ठीक है गिवन जो है उसके बाद आप limits की तरफ move कर रहे होते हैं तो limits जब आप move कर रहे होते हैं तो आप first of all z की limits calculate करते हैं फिर y की limits को calculate करते हैं फिर उसके बाद x की limit को calculate कर रहे होते हैं तो जब आप z की limit को calculate करेंगे तो उसके लिए आप तो जो surface है वो है x plus 2z is equal to 6 इसमें हमने जब z की limit point करनी है तो आप ऐसे करिएगा कि x को दूसरी साट पर मूव करवादे हैं तो यह बन जाएगा 2 is equal to 6 minus x फिर आपने z को यहां से calculate करना है, z के साथ 2 multiply हो रहे हैं दूसरी साट पर जाकर हो जाएगा divide so z is equal to 6 minus x over 2 तो यहां से हमें यह idea हो गया, कि z vary करता है from 0 to 6 minus x by 2 क्योंकि आपको यह given में दिया हो है कि z, यह मारे पास 0 से start होता है, ठीक है, initials है तो z फिर 0 से vary करता है from 0 to 6 minus x by 2 और इसी तरीके से हम जब y की बात करेंगे, तो y के लिए तो आपको दिया गया है for limits of y, y की limits हमें दी गई है y is equal to 0 and y is equal to 3 यह आप देख सकते हैं, y is equal to 0 है and y is equal to 3 है, तो आप लिखेंगे इसमें y varies from 0 to 3 ठीक है न, और जब आप limits x की बात करेंगे, for limits of x, इसमें भी आपने sphere जो होगा, surface जो होगा है x plus 2z is equal to 6 है, जब आप x की limit की बात करेंगे, तो x के अधर्द हैं, आपने अधर्द हैं, जो जितनी भी variables होंगे, उनको 0 write करना होता है far limits of x की जब बात हो रही होगी, तो आपने, अगर z बीच में आ रहा है, y इंटर हो रहा है, तो आप उन्हें 0 write करेंगे, ठीक है, only on x वहाँ पर रहेगा तो put z is equal to 0, then आपके पास क्या होगा, x plus, यह z की value आपके पास आजएगे 0, ठीक है, 2 into 0, यह 0 हो जाएगा, x plus 0, x आजएगा, ठीक है, so x is equal to 6, तो x varies from 0 to 6, ठीक है, तो यह हमें z की limits मिल गई, और यह हमें y की limits मिल गई, और यह हमें x की limits मिल गई, पिर जब हमें limits का भी idea हो होता है, next हमारा task होता है, formula, since we know that, gas divergence theorem, यानिके हमने जो role है, जो application का एक procedure है, उसकी तरफ हमने जाना होता है, हमने अपनी divergence theorem के formula को apply करवाना होता है, तो हमने यह ass statement को write कर दिना होता है, और यह इसका formula, यह write किया, और इसको follow करते हुए हम अपनी application को perform करवादें, then हमारा required answer जाएगा, तो surface integral, s है, a vector dot n hat into ds, equal होगा triple integral, जो के r projection के होता है, और del dot k vector into dv, आप यहाँ पे r projection की जगा only on vb write कर सकते हैं, ठीक है, और कोई student इस r की जगा v write कर ले, तब भी ठीक है, अगर आपनी capital r show करना है, projection के लिए तब भी ठीक है, it's no issue, onward हमने अपनी limits को apply करवाना ह तो आप देखेंगे कि यह हमारे पार triple integral है, यह हमारे पास x की limits है, यह y की limits है और यह हमारे पास z की limit है, तो x की limit है 0 to 6, y की limit है 0 to 3, और z की limits है 0 to 6 minus x by 2, उसके बाद में यहाँ पर del operator को open किया हुआ है, del operator है partial over partial x into i plus partial over partial y into j hat, plus partial over partial z into k hat, ठीक है, यह जो bracket में write है, this is known as del operator, फिर यह हमारे पास आप देख सकते हैं, यह आपर del आ रहा है, ठीक है, उसके बाद हमारे पास a vector की value है, a vector की value यह है, ठीक है, जो bracket में write की गई है, 2 x y i hat plus y z square into j hat plus x is x into k hat, d z d y d x, यह हमने dv को open किया हुआ है, जब आप dv को open करते हैं, तो यह आपके पास आजाता है, d z d d y d x, उसके बाद आपने dot product का result follow करना है, यहनि i dot i आप जानते हैं, 1 होता है, ठीक है, तो यह बन जाएगा partial over partial x into 2 x y, वो मैंने यहाँ पर ऐसे write किया होगा, ठीक है, फिर j dot j 1 होता है, ठीक है, जब j dot j 1 होगा, तो यह बनेगा partial over partial y into y z square, ठीक है, यह आपके बस बन जाए इंटो x z, तो यह आपके पास step create हो जाएगा, तो d z, d y, d x और जो इनके इंटेक्टर, definite की form है, वो as it is ही आ जाते हैं, ठीक है न, onward हमने इसे calculate करना है, अब आप यहाँ पर क्या करेंगे form, कि आपने partial derivative x के लहाँ से यहाँ पर apply करना है, 2 x y का partial derivative x के लहाँ से apply करेंगे, यह आपके पास आ जाता है, 2 y, plus y z square का partial derivative y के लहाँ से solve करेंगे, आ जाता है, plus z square, और x z का partial derivative with respect to z solve करेंगे, आपके पास आ जाता है, plus x, और फिर यह d z, d y, d x, y, as it is है, और definite integral यह भी हमने as it is write की हमें, no changing, फिर हमने z की limits को यहाँ पर apply करवाना है, only on, यह जो हमारे पार limit है, definite integral की form है, यह है, z की limits, यानि के z is equal to 0 to, z is equal to 6 minus x by 2, और हमने यह function के उपर hold करवाना है, और यह हमरे पार derivative वो z है, ठीक है, यहाँ पर आप integrate, यहाँ पर जब आप open करेंगे, तो 2 by को integrate की आवे respect to z आ जाता है, 2 by z, ठीक है, 2 by constant होगा न, क्योंकि आप z के लाहाँ से integrate क कर रहे हैं, तो 2 by और यहाँ पर 1 होगा, 1 का integral z आ जाएगा, with respect to z, plus z square का integral होगा, z cube by 3, plus x का definite integral होगा, xz, ठीक है न, और जो इसकी limits हैं, वो हमने ऐसे write की, 0 to 6 minus x by 2, अब आपने यह जो limits हैं, यह upper limit और lower limit आपने इस complete function में put करनी है, जहाँ जहाँ z होगा, यह z आ रहा है, यह z आ रहा है, और यहाँ पर z आ रहा है, जहाँ जहाँ z होगा, वहाँ पर आपने अपर limit only on, 6 minus x by 2 put कर देनी है, ठीक है, lower limit की हम बात नहीं करेंगे, lower limit 0 ही आएगी, इसलिए हमने write नहीं करना, अगर other than कुछ है, फिर हम write करते हैं, upper limit और lower limit की हम बात कठी combine करते हैं, otherwise now only on, lower की बात कर रहे होंगे, ठीक है न, तो next इसमें दिखेगा, यह definite integral है, और यहाँ पर आप अपर limit जब आप put करते हैं, 6 minus x by 2, यह बन जाता है, 2 y into z की value, हमारे पास 6 minus x by 2, plus z की जगा हम put करते हैं, 6 minus x, इसका cube है, divided by 24, plus x into z की value है, 6 minus x divided by 2, ठीक है न, बाकि यह complete result as it is, है, उसके बाद आपने इसे calculate करना है, यहाँ 2 से 2 cancel किया, तो y into 6 minus x plus, यह complete result हमने as it is, ही write कर दिया, 6 minus x whole cube divided by 24, plus, उसके बाद आपने यह two को इसके साथ आपने separate किया, तो x by 2 into 6 minus x, यह भी हमने as it is, ही write किया हुए, just हमने इसको x के साथ combine करके write कर दिया, onward हमने क्या करना है, यहाँ पर हमने न, इसको definite integral को यहाँ पर प्लाइग रिवाना है, यह हमारे पर limits है, यह है, y is equal to 0 to 3, y की limit हमारे पर lower limit 0 है, और y की limit अपर जो form में है, अपर limit जो y की है, y is equal to 3 है, तो आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर y include है, यहाँ पर y नहीं है, यहाँ यहाँ पर one के definite integral यहाँ इसका लिए यहाँ पर भी y नहीं है, definite integral y के लहाँ से आ लेगा, ठीक है न, तो फिर यह बनेगा y की definite integral है, y square by 2, यह हमारे पर definite integral y की बनगी, ठीक है, और 6 minus x यह हमारे पर as it is, plus, इसका definite integral हमारे पास बनेगा, यह as it is होगा, और यहाँ पर जो one होगा, उसका definite integral यह बनेगा y नहीं आ रहा, यह as it is होगा, और इसका definite integral होगा, यहाँ पर साथ में one जो होगा, उसका definite integral y आ रहता है, और जो इसकी limits हैं, वो हमने ऐसे write कियो है, आप यह skip record write करके भी कर सकते हो, यह just ऐसे mod की form में, line show कर लें, तब ही limits ही होती है, ठीक है, इसे आपने परिशा इसलिए आप just work इसका करेंगे, अपर limit का, अपर limit जब आपने y की value 3 put करना ही है, तो इसका कुछ नो कुछ एक relation बनेगा, वो आपने follow करना है, वो हम इसमें अब y की जगा limit put करने लगे है, 3, जहाँ जहाँ y होगा y की value आपने 3 put करते नहीं है, तो आपका यह वाला step ऐसे create ह हो जाएगा, यहनि कि 9 by 2 into 6 minus x plus 1 by 8 into 6 minus x whole q plus 3 by 2 into x into 6 minus x, ठीक है, और definite integral 0 to 6 है, और यह जो definite integral 0 to 6 है, यह है x की limit, यह हम देख भी सकते हैं, इसका differential dx के लाग से है, फिर आपने इसको openlize करना है, 9 by 2 into 6 minus x, यह दो हमरे पास as it is ही आ गया है, प्रस फिर आपने यहां से यह वरक करना है, कि यह जो है ना, 3 by 2 into x into 6 minus x, यह हमने तरतीव से ऐसे write कर दिया है, और आपने यह x को अंदर, यहनि कि bracket के inside multiply कर देना है, तो x into 6 x हो जाएगा, और x into x, यह x हो जाता है, x care की form में, तो यह step create हो गया, फिर आपने इसका cube का formula है, वो open करना है, cube का formula यहां पर हम open करें करेंगे, यहनिके aq minus, a minus b का whole cube open करेंगे, तो यह आएगा aq minus b, q minus 3 ab into a minus b, तो उसको follow करते होए, हम यह वाला formula ऐसे create कर देंगे, ठीक है, तो 6 minus x का whole cube हो जाता है, 216 minus x cube minus 108 into x plus 18x के, ठीक है, फिर onward हमने, यह brackets को openlize करना है, जब आप bracket को completely openlize करेंगे, इनके 9 by 2 करना है, 3 by 2 को भी bracket में multiply करना है, और 1 by 8 को भी ब्रेक्ट में multiply करना है, तो आपके पास इस तरह का यह step create हो जाएगा, ठीक है न, तो यह आप इसको calculate कर लीजिगा, आप easily perform कर सकते हैं, उसके बाद आपने, जब ऐसे, क्या आप function create कर लेंगे न, यानिके इस relation से आप इस तरह जब create कर लेंगे, तो onward आपने इसकी pairings बना लेंगे, जब आप इस तरह की pairings create कर लेंगे, तो यह मतलब 27 इसमें 2 times होगा न, तो इसमें 54 हो गया, प्लस, और इसमें x के जो है न, uncommon parts हो है, minus 9 by 2, plus 9, minus 27 by 2, यह just only calculations ही है, plus into, और x के जो uncommon part जो है, minus 9 by 2, minus 3 by 2, plus 9, plus 9 by 4, यह uncommon parts ह हैं, इसको भी आप calculate कर सकते हैं, और minus 1 by 8 into x cube, यहां पर only on one time ही आ रहा होगा, यह हमने as if it is easy, ऐसे write कर लिया है, यह कुछ pairings हैं, आपने इनको फिर calculate करना होता है, यह मैंने यहां यहां पर LCM sold किया होगा है, यह भी आप easily perform कर सकते हैं, कोई issue नहीं बनेगा, तो जब आप calculations, intermediate level और metriculation जो आपने early classes में understand की होगा, steps यह वही हैं, आप easily perform कर सकते हैं, फिर जब आप इसना का यह step create कर लेंगे, तो आप यहां पर definite integral को follow करना है, यह हमारे पर definite integral 0 to 6, जो है x की limits है, 54 minus 9x plus 3 by 4 into x minus 1 by 8 into x cube, और into dx, यहां पर यहां पर जो हमारा एक function create हो चुक है only on, यह unique form x की formation में आगए, यहां पर कहीं बे भी, कहीं बे भी yz नहीं आएगा, ठीक है न, और फिर हम यहां पर definite integral x के लासे जब apply करेंगे, यह आज़ेगा 54 की definite integral 54x है minus, और 9x की definite integral बनेगी minus 9x square by 2, यहीं कि x की हम definite integral की बाल कर रहे है only on, तो x की definite integral बनेग x square by 2, और यह minus 9 as it is है, plus 3 by 4 into x square की definite integral, 3 by 4 तो as it is ही होगा, x square की definite integral बनेगी x cube by 4, लेकिन 4 को जब आप x cube by 3, तो जब आप 3 को 4 से multiply करेंगे, वो बनेगा 12, minus 1 by 8 into x cube का definite integral x की पार 4 over 4, तो 4 को जब आप 8 से multiply करेंगे, वो बनेगा 32, तो यह हमनार यह पास है, इस तरह कीकल लिमट से इस पर आपने apply करनी है, 0 to 6 है, अपर लिमट हमारे पास 6 है, lower limit 0 है, और जब आप apply करेंगे, तो आपके पास यह इस तरह का, only on आपने upper limit ही put करनी है, क्योंकि lower limit तो आपके पास 0 है, तो आप 0 जब आप put करेंगे, तो यह complete relation आपके पास 0 हो जाएगा ठीक है न, आपने justice में upper limit put करनी है, upper limit आपके पास 6 है, तो जहाँ जहाँ x होगा, वहाँ आपने x की value 6 put करनी है, तो आपके पास इस तरह का relation बन जाएगा, 324 minus 162 plus 54 minus 1296 divided by 32, तो फिर उसके बाद आपने इनको sold करेंगे, यह मैंने ऐसे calculate किया वह, जब आप इसे calculate करेंगे, तो इसका answer आता है 216 minus, जब आप इसे calculator से sold करेंगे, यह आता है 81 by 2, फिर आपने इसका LC में लेना है, तो LC में लेके यह कुछ इस तरह का answer आता है, 351 divided by 2, तो यह मारे पास surface integral का required answer आ जोके है, double integral जोके surface की form में है, a vector dot n है 182ds, equal है 351 divided by 2, hence which is a required solution for surface integral और जिसे आप double integral की formation में भी write करते होते हैं, यह हमने gas divergence theorem को follow करते होगे, complete application को perform कर लिया, तो hopefully other students, आज लेक्टर को सभी student action दाज में समझ दिया होगा, अगर फिर में किसी स्टाइब में किसी student को को confusion कर सकते हैं, इन्शाला आप सभी student को complete guideline दी जाएगे, और starting पर ही आपको मैंने बता दिया था कि homework के लिए मैंने आपको questions alert की हैं हमें, assign कर दी हैं हमें, वह सभी student को homework जो question होगा, description जो आपका channel का link है, यानके जो आपका ये lecture होगा, उसके description में ही आपको PDF file में receive हो जाएगा, आप महां से उस channel को link को open कीजेगा, और link को open करके वो PDF file महां पे show हो जाएगी, उस PDF file को आप download कर लिए जगा, और फिर वो जो question आपको alert किये रही हैं, उनको आपने solve करने हैं, ठीक है, just only one, एक ही question होगा वहां पे, और वो सभी students आप perform करने हैं, ठीक है, तो ख्याल रखिया ग्याद्रेस, friends, दौाम वी आरकना, अलापीस and stay blessed.